फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बोलने वाला हूँ कि हो सकता है कि आप लैपटॉप एंड डेस्कटॉप को यूज़ कर रहे हो और कुछ ही टाइम में आपका लैपटॉप एंड डेस्कटॉप बहुत ही हीट हो जा रहा है, आपका लैपटॉप एंड डेस्कटॉप बहुत ही हीट प्रोड्यूस कर रहा है, आपका जो स्टॉक कूलर है वो संभाल नहीं पा रहे, आपका लैपटॉप एंड डेस्कटॉप बहुत ही हीट हो जा रहा है। और हो सकता है कि इसके साथ साथ आपका लैपटॉप स्लो हो गया या हैंग कर गया, या हो सकता है कि आपका लैपटॉप पूरी तरह से शटडाउन हो गया, इस तरह कुछ प्रॉब्लम आ सकता है। तो आप कैसे आपका लैपटॉप एंड डेस्कटॉप को जो हीट है उसको कंट्रोल कर सकते हो, उसको लेवल पे ले आ सकते हो, इसके लिए आपको क्या कुछ करना होगा सारा कुछ यहाँ पर मैं इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होगा, तो आइए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आपका लैपटॉप एंड डेस्कटॉप जो हीट हो रहा है इसको मेंटेन करने के लिए कुछ स्टेप को आपको फॉलो करना होगा। तो सारा कुछ एक एक करके मैं यहाँ पर डिटेल्स में बोलने का कोशिश करता हूँ। तो इनमें फर्स्ट जो स्टेप है, आपका डेस्कटॉप के साथ आप यहाँ पर बैक एयर फ्लो फैन को यूज़ कर सकते हो। अगर आप इस बैक एयर फ्लो फैन को यूज़ किया आपका डेस्कटॉप के साथ, तो आपका डेस्कटॉप नॉर्मल जो हीट होता है उससे टेन परसेंट कूल रहेगा अगर आप बैक एयर फ्लो फैन को यूज़ किया आपका डेस्कटॉप के साथ। और सेकंड स्टेप में मैं यहाँ पर बोलने वाला हूँ कि आपका डेस्कटॉप के साथ जो कूलर रहता है उस कूलर कुछ ही टाइम में हो सकता है कि एक ईयर आप ऐसे करके यूज़ किया उसको और कूलर पूरी तरह से डस्ट जम गया, वो कूलर अच्छे से काम नहीं कर पा रहे, आपका डेस्कटॉप को कूल नहीं कर पा रहे। तो इसलिए आपको आपका डेस्कटॉप का सी पी यू का जो कवर है उस सी पी यू कवर को रिमूव करने के बाद आपका कूलर को बाहर ले आने के बाद उसको क्लीन करना होगा पूरी तरह से। आप आपका सी पी यू के साथ एक पेस्ट को यूज़ कर सकते हो। नॉर्मल ये पेस्ट आपको शॉप में एक एक वन हंड्रेड के आसपास मिल जाएगा। ये पेस्ट होता है, सी पी यू के ऊपर पेस्ट को यूज़ करने के बाद कूलर को फिर से सेटअप कर दो पूरी तरह से, वो पूरी तरह से सेटअप हो जाएगा। उसके साथ आपका डेस्कटॉप आप देख सकते हो कि वो पहले से बहुत ही कूल रहेगा अगर इस तरह कुछ प्रोसेस आप करते हो तो। और नंबर थ्री स्टेप में अगर आपका लैपटॉप बहुत ही हीट हो जा रहा है तो फर्स्ट जो स्टेप आपको लैपटॉप में करना होगा वो है आपका लैपटॉप के साथ आप कूलिंग पैड को यूज़ कर सकते हो। और देखो यहाँ पर इस वीडियो में दिखाता हूँ कि कूलिंग पैड का अनबॉक्सिंग और उसके साथ आपका लैपटॉप के साथ कैसे आप यूज़ कर सकते हो उसको, सारा कुछ मैं यहाँ पर एक वीडियो करके दिखाने का कोशिश करता हूँ। चलो वो वीडियो पहले देखते हैं।
सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं दिखाया कि कूलिंग पैड को आपका लैपटॉप के साथ आप कैसे यूज़ कर सकते हो। ये बहुत ही नेसेसरी होगा आपका लैपटॉप के साथ कूलिंग पैड को यूज़ करना। अगर आप कोई नया लैपटॉप को परचेस करते हो तो उसके साथ साथ कूलिंग पैड को भी परचेस कर लो, आप बहुत टाइम से आपका लैपटॉप को यूज़ कर सकते हो अगर आप कूलिंग पैड के साथ लैपटॉप को यूज़ किया तो। और नंबर फोर प्रोसेस में आपका लैपटॉप एंड डेस्कटॉप के साथ आपको सीपीयू परफॉर्मेंस सेटअप करना होगा। कैसे, मैं यहाँ पर दिखाने का कोशिश करता हूँ। चलो देखो फ्रेंड्स, मैं मेरा लैपटॉप में दिखाता हूँ। और अगर आपके पास लैपटॉप एंड डेस्कटॉप है तो आप ये सारा कुछ प्रोसेस कर सकते हो। लैपटॉप में कोई भी विंडोज़ है उसी विंडोज़ में आप ये सारा कुछ प्रोसेस कर सकते हो। इसके लिए आपको लैपटॉप में जो विंडोज़ है उसके कंट्रोल पैनल में जाना होगा। देखो यहाँ पर मैं कंट्रोल पैनल, देखो यहाँ पर कंट्रोल पैनल में चला गया। मैं यहाँ पर विंडोज़ टेन इलेवन पे दिखा रहा हूँ, आप विंडोज़ टेन पे, विंडोज़ सेवन पे, किसी भी विंडोज़ पे ये सारा कुछ कर सकते हो। कंट्रोल पैनल में जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर व्यू बाय ऐसे करके आ सकता है, कैटेगरी करके आप यहाँ पर स्मॉल आइकन, देखो यहाँ पर स्मॉल आइकन करके आपको सेटअप करना होगा। देखो यहाँ पर स्मॉल आइकन करके मैं सेटअप कर दिया। उसके बाद देखो यहाँ पर पावर ऑप्शन, जो पावर ऑप्शन है इस पावर ऑप्शन में क्लिक कर लो। देखो यहाँ पर मैं पावर ऑप्शन में क्लिक किया। उसके बाद देखो यहाँ पर क्रिएट ए पावर प्लान, देखो यहाँ पर है क्रिएट ए पावर प्लान, मैं यहाँ पर क्लिक किया पावर प्लान पे। उसके बाद आप अच्छे से देख सकते हो यहाँ पर हाई परफॉर्मेंस करके आपको एक पावर प्लान सेट करना होगा। देखो यहाँ पर मैं हाई परफॉर्मेंस करके कर दिया। उसके बाद मैं यहाँ पर बैक स्लैश को पेस्ट करके इसको, और यहाँ पर मैं इसका नेम दे देता हूँ one two three four five six. देखो यहाँ पर कुछ भी आप नेम दे सकते हो। मैं यहाँ पर one two three four five six करके दे दिया। उसके बाद मैं नेक्स्ट कर दिया। देखो यहाँ पर नेक्स्ट कर दिया। नेक्स्ट करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो क्रिएट जो ऑप्शन है, इस क्रिएट यहाँ पर क्लिक कर लो। देखो यहाँ पर आ गया one two three four five six, ऐसे करके आप क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद आपको चेंज करना होगा, सीपीयू परफॉर्मेंस सेटअप करना होगा। देखो यहाँ पर इसके लिए one two three four five six मैं यहाँ पर चेंज प्लान सेटिंग में क्लिक कर लो। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर change adapter power setting, adapter power setting में यहाँ पर क्लिक किया। उसके बाद आप देखो यहाँ पर ऐसे करके एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। इस बॉक्स में आपको जाना होगा पीसीआई एक्सप्रेस। देखो यहाँ पर पीसीआई एक्सप्रेस आप पा सकते हो। वहाँ पर यहाँ पर इस प्लस ऑप्शन में क्लिक करने के बाद इसको एक्सपेंड कर लो और लिंक स्टेट पावर मैनेजमेंट इसको आप थोड़ा सा एक्सपेंड कर लो। उसके बाद ऑन बैटरी ऑन प्लगिंग, अगर आपके पास डेस्कटॉप है तो ऑन बैटरी नहीं दिखाएगा, जस्ट प्लगिंग ऐसे करके आ सकता है। वहाँ पर देखो यहाँ पर ऑफ रहता है, ऑफ रहेगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्लिक करने के बाद इस एरो में क्लिक कर लो और एरो में क्लिक करने के बाद आप देखो यहाँ पर मॉडरेट पावर सेविंग जो ऑप्शन है, मॉडरेट पावर सेविंग, इसको क्लिक कर लो। मैं यहाँ पर बैटरी में कर लेता हूँ क्योंकि यहाँ पर ये लैपटॉप है तो बैटरी में आप कर सकते हो। अगर आपके पास लैपटॉप है तो मॉडरेट पावर सेटिंग देखो यहाँ पर सेविंग मैं सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद प्रोसेसर मैनेजमेंट, प्रोसेसर मैनेजमेंट में चले जाओ और प्रोसेसर मैनेजमेंट में आपको चलेगा मिनिमम प्रोसेसर जो है, मिनिमम प्रोसेसर देखो यहाँ पर बैटरी और प्लगिंग दोनों पे दिखा रहा है क्योंकि ये लैपटॉप है इसलिए। अगर डेस्कटॉप है तो एक ही दिखाएगा आपको। देखो यहाँ पर मिनिमम ये है मिनिमम, देखो उसके बाद मैक्सिमम करना होगा। देखो मिनिमम आप रख सकते हो, यहाँ पर मैं प्लगिंग में रखता हूँ मिनिमम एट्टी, मैं मिनिमम एट्टी रख दिया। उसके बाद देखो ऑन बैटरी, बैटरी में मैं यहाँ पर बैटरी में भी एट्टी रख दिया, एट्टी हो गया। उसके बाद आप मैक्सिमम, आपको मैक्सिमम सेट करना होगा। देखो यहाँ पर मैक्सिमम आपके पास सिर्फ एक ही आएगा, अगर आपके पास डेस्कटॉप है, अगर लैपटॉप है तो दो ही आएगा। देखो यहाँ पर ऑन बैटरी और प्लगिंग, देखो यहाँ पर प्लगिंग पहले मैं यहाँ पर नाइन्टी कर देता हूँ इसको, नाइन्टी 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 कर दिया। उसके बाद बैटरी में मैं यहाँ पर नाइन्टी कर देता हूँ, नाइन्टी, हंड्रेड नहीं नाइन्टी। देखो यहाँ पर नाइन्टी परसेंट कर दिया। उसके बाद अप्लाई एंड ओके कर दो, अप्लाई ओके। मैं यहाँ पर सीपीयू परफॉर्मेंस को सेटअप कर दिया, खुद से सेटअप कर दिया मैनुअली, इसको ऐसे करके आप सेटअप कर सकते हो। इसके साथ साथ आपका सीपीयू परफॉर्मेंस सही रहेगा, उसके साथ आपका लैपटॉप डेस्कटॉप उतना हीट प्रोड्यूस नहीं करेगा। अगर आप गेम खेलते हो कुछ भी काम कर सकते हो। उसके साथ next and final fifth number में जो आपको करना होगा, मैं यहाँ पर बोलने वाला हूँ। इसके लिए आपको अगर आपके पास कोई स्टॉक कूलर आप यूज़ करते हो ना, स्टॉक कूलर को पूरी तरह से निकाल दो, कोई एयर कूलर आप यूज़ कर सकते हो। एयर कूलर अच्छा होता है, आपका सीपीयू को परफॉर्मेंस भी इंक्रीज हो जाएगा, आपको पीसीयू बहुत ही कूल रहेगा एयर कूलर। कोई भी एक एयर कूलर को ले सकते हो। मैं यहाँ पर जो एयर कूलर को यूज़ किया, ये एयर कूलर है Ant Esports का I C E C six twelve air cooler, इसको देख सकते हो। ये लगभग आपको ट्वेल्व हंड्रेड उससे आसपास मिल जाएगा। ये बहुत ही अच्छा एयर कूलर है। अगर आप आई फाइव या राइजन फाइव प्रोसेसर को यूज़ करते हो तो आपको मस्ट एक एयर कूलर लेना चाहिए। स्टॉक कूलर वहाँ पर काम नहीं करता है, काम करता है मगर उतना कूल नहीं दे पाता है जितना प्रोसेसर को चाहिए कूल रखने के लिए, इतना कूल नहीं प्रोवाइड कर पा रहे, तो इसलिए आपको एक एयर कूलर लेना चाहिए। सो फ्रेंड्स, आज मैं यहाँ पर बोला कि आप कैसे आपका लैपटॉप एंड डेस्कटॉप को कूल रख सकते हो। बहुत ही हीट प्रोड्यूस करने से आपका लैपटॉप एंड डेस्कटॉप हो सकता है कि शटडाउन हो गया, हैंग कर रहा है और भी बहुत सारा कुछ प्रॉब्लम आ सकता है आपका लैपटॉप एंड डेस्कटॉप में। सो ऐसे करके आपका लैपटॉप एंड डेस्कटॉप को आप कूल रख सकते हो इस फाइव प्रोसेस को यूज करने के बाद। सो फ्रेंड्स, अगर इस वीडियो को अच्छा लगा तो इस वीडियो लाइक करना, अपने दोस्तों जरूर शेयर करना। अगर आपको कोई भी सवाल है इस वीडियो लेके तो इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बोल सकता हूँ। अगर इस चैनल का न्यूज़ को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी तरह नौ वीडियो पाने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, क्योंकि मैं नया वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। तो आज चलते हैं और मिलते हैं बहुत जल्द नया वाला वीडियो में। तो today okay, take care, good bye, tata, thank you.